जय माँ काली दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, शनिवार के दिन माँ काली को ये एक चीज़ चढ़ा देना जो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखना और सुनना, समझना भी। तो मैं एक चीज़ ऐसी बताने वाली हूँ जिससे आपको कई ज़्यादा फ़ायदे होंगे। पहला, आपकी हर एक मनोकामना होएगी, ठीक है। दूसरा, माँ काली के आपको साक्षात दर्शन भी होंगे। और उसके साथ साथ तीसरा, अगर आपका कोई भी कार्य नहीं बनता है वो भी बनेगा। तो ये चार पांच चीज़ों के आप लोगों को इसमें फ़ायदे होने वाले हैं। तो बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगी माता काली के अगर आप लोग दर्शन करना चाहते हो तो आपको ये एक काम ज़रूर करना है शनिवार के दिन। सबसे पहले दोस्तों, सभी भक्तों की यानी कि सभी सेवकों की जो माता काली की पूजा पाठ करते हैं, सेवा करते हैं, काफ़ी ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं, बट उनको कुछ अनुभव होते ही नहीं है, ना ही माँ काली के दर्शन होते हैं, ना ही उनको किसी भी तरीके का कोई भी अनुभव होता है। तो इसकी वजह ये होती है दोस्तों, कहीं ना कहीं आपकी पूजा पाठ में गलती है या फिर किसी भी वजह के कारण आपको ये अनुभव नहीं हो रहे। और दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आप लोग माता काली के साक्षात दर्शन करना चाहते हैं और उसके साथ साथ माता काली से हर एक मनोकामना अपनी पूरी कराना चाहते हैं और उसके साथ साथ माता काली को प्रसन्न भी करना चाहते हैं, तो ये जो काम मैं बताऊंगी इसमें आपके कम से कम पाँच छः फ़ायदे होने वाले हैं। केवल एक काम के अंदर ही अंदर आपके पाँच छः फ़ायदे हो जाएंगे और कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है, ये छोटा सा काम है, ये तो हर कोई भगत कर सकता है। जब भाई उसको ये सब चीज़ें चाहिए, माता काली से मिलना है, दर्शन करने हैं, कृपा करनी है प्राप्त, यानी कि माता काली को सपने में भी देखना चाहते हैं, रियल में देखना चाहते हैं, माता काली की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, माता काली को प्रसन्न करना चाहते हैं, तो ये चीज़ ज़रूर चढ़ाना जो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, शनिवार के दिन आपको करना क्या है, पाँच शनिवार आपको माता काली को 108 नींबू की माला चढ़ानी है, पाँच शनिवार, ठीक है। ये छोटा सा उपाय है, कोई ज़्यादा बड़ा उपाय नहीं है। पाँच शनिवार आपको माता काली की नींबू की माला चढ़ानी है, यानी कि आपके आसपास कोई भी माता काली का मंदिर हो, सभी देवी देवता का हो चाहे वो, पर वहाँ पर माता काली की मूर्ति होना ज़रूरी है। अगर वहाँ मूर्ति है तो आप लोग अपने आसपास जहाँ भी आपके माता काली का मंदिर है वहाँ जाकर हर शनिवार को यानी कि पाँच शनिवार को माता काली को 108।
आठ नींबू की माला ज़रूर चढ़ाएँ, वो भी अपने ऊपर से उतार कर। सात बार उसको उतार कर अपने ऊपर से माता काली को चढ़ाएँ और उसके अंदर उसके सिंदूर का टीका ज़रूर लगा दें। सभी नींबुओं पे, यानी कि 108 बार 108 नींबू पे लाल कलर का, यानी कि सिंदूर का टीका आप लोगों को लगाना है। जैसे कि हम लगाते हैं अपने माथे पे, उसी तरीके से आपको नींबू को लगाना है, जो कि माता काली की भेंट होती है सबसे बड़ी, ठीक है। तो ये आपको चढ़ाना है और ये पांच शनिवार आपको उपाय करना है और माता काली का एक दिया जलाना है और धूप बत्ती लगानी है और बाकी आपको ये काम करना है। और इसको करने के बाद आपको जब पांचवा शनिवार आपका कंप्लीट हो जाएगा तो आपको करना क्या है कि माता काली के नाम से कहीं भी कुछ भी, यानी कि माता काली के नाम से आप कुछ भी चीज़ माता काली के ऊपर से नाम से आप किसी भी गरीब व्यक्ति को, एक को, किसी को, चाहे एक को करो, दान कर देना, ठीक है। चाहे कपड़े दान कर दो, चाहे माता की चुन्नी दान कर दो, चाहे माता का कुछ भी जो भी है माँ काली का प्रिय, उस चीज़ को आप लोग दान कर दो एक बंदे को, ठीक है। एक बंदे को करना जो कि फुटपाथ पे पड़े रहते हैं, यानी कि गरीब होते हैं, उनको दान करना है। सिर्फ एक बंदे को कर दो, वो भी आपका लग जाएगा जब आपके पांच शनिवार पूरे हो जाए। और देख लेना दोस्तों, पांच शनिवार होने की बात तो दूर की है, पांच शनिवार के अंदर ही अंदर आपको माता काली के साक्षात दर्शन होंगे सबसे पहले, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी जो मनोकामना है वो पूरी करेगी माता काली, ठीक है। फिर उसके बाद माता काली आपसे अति प्रसन्न हो जाएगी, बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाएगी। फिर उसके बाद आपको आपके घर में कोई भी नेगेटिव शक्तियाँ हों, जो भी कुछ हो, नकारात्मक हो, सबको माता काली दूर निकाल फेंकेगी, अपने कब्जे में ले लेगी। फिर आपको कहीं भी डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, समझ रहे हो आप। तो इस चीज़ को करने के आपको कितने फ़ायदे हो रहे हैं, तो ये काम तो आपको सबसे पहले करना चाहिए, सबसे पहले, ठीक है। आपको अगर पता नहीं था तो मैंने बता दिया, जिन भक्तों को पता है तो उनके लिए ठीक है, वो पहले से ही कर रहे हैं, और जिनको नहीं पता वो अब इस वीडियो को देखने के बाद शुरुआत कर लें, अपनी ज़िंदगी को एक नई शुरुआत दें और अपने आप को बदलने की कोशिश करें, ठीक है दोस्तों। मैंने आप सभी को अच्छे से समझा दिया है, छोटा सा उपाय है ये, आप आसानी से अपने घर में कर सकते हो। 108 नींबू की माला मंगा के माँ काली के मंदिर में चढ़ा देना, ठीक है। तो अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। मैं विनती करूंगी माता काली से, माता काली आप सभी की सारी मनोकामनाएं जल्द से जल्द पूरी करें, खुश रहें आप, खुश रहे आपका परिवार। जय माता।